बेड में कैम्बर बनाने के लिए पूछ रहे थे कि कैसे बनाना चाहिए, कैसे नहीं। देखो ये हमारे पीछे बेड बना हुआ है, अभी बनाया है हमने। तो ये है दोस्तों, ये बेड है तीन पचहत्तर का, पौने चार मीटर का। ये फील्ड पड़ा हुआ है, यहाँ से ये वर्टिकल लगा हुआ है, ये जेसीबी से इनने काट के मटेरियल अंदर कोई मतलब ब्लेड को अंदर कोई तिरछा करके रखा था, तो ये मटेरियल अंदर को आता रहा। और जो पहले अगर पीछे को आप देखो सही करके तो बीच में अब अप हो गया, बीच में इसका कैम्बर हो गया, बिल्कुल सेंटर में उठ गया ये। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम आए हैं अपनी साइड पे आज फिर आप लोगों के लिए एक वीडियो लेके, जो कुछ लोग बेड में कैम्बर बनाने के लिए पूछ रहे थे कि कैसे बनाना चाहिए, कैसे नहीं, कैसे मैनेज करा जाता है बोथ साइड कैम्बर। तो आज हम वहीं साइड पे ही हैं अपनी वाली पे, और वो ही इत्तेफाक से बेड बना रहे हैं, तो मैं ध्यान आ गया और थोड़ा सा टाइम मिल गया तो आप लोगों को वो बताते हैं कि कैम्बर कैसे मैनेज करना चाहिए। जैसे प्रधानमंत्री वाले जो रोड होते हैं या जो तीन पचहत्तर या चार मीटर वाले बेड होते हैं उनके लिए। देखो ये हमारे पीछे बेड बना हुआ है, अभी बनाया है हमने। अब बनाते पे हम कैसे करके वीडियो बनाएंगे, कैसे क्या वो बता दे रहे हैं आप लोगों को सबको। तो ये है दोस्तों, ये बेड है तीन पचहत्तर का, पौने चार मीटर का, ठीक है। अब इसमें सारे रोड ऐसे ही हैं, मतलब जो यहाँ पर सिटी रोड्स बनने हैं वो तीन पचहत्तर के या फिर और जो बड़े वाले हैं वो अलग बात है, लेकिन वो प्रोसेस सब में एक ही होता है। ये हो गया, इधर हो गया कट में, ठीक है। इसमें होता क्या है कि ये जेसीबी ने काटा है, इसमें कटिंग है, बाकी देखो बेड है नीचे बैठ के दिखा रहे हैं आप लोगों को। ये फील्ड पड़ा हुआ है, यहाँ से ये वर्टिकल लगा हुआ है, ये जेसीबी से इनने काट के मिट्टी यहाँ पे कटिंग थी तो निकाल के दूसरी जगह जहाँ पे यूज़ करनी थी मिट्टी को वहाँ पर इन्होंने ले लिया है। ये कटिंग हो गई थी, जो जेसीबी से कटिंग हो गई थी, फ्लैट बेड बन गया था, मतलब इसमें कैम्बर नहीं था। तो कैम्बर करने के लिए ये करा था कि हमने इसमें ब्लेड लगा के ग्रेडर से बोथ साइड से, जो आपको दिख रही होगी पीछे किनारी जो बनी हुई है, एक बार इधर से डाउन करते हुए अंदर को मटेरियल लिया था, ऐसे बिल्कुल क्लियर कर लिया एक बार। एज जो, क्योंकि जेसीबी से जो भी कटते हैं तो वो स्मूथ नहीं होती है, तो सीधी नहीं होती है, टेढ़ी मेढ़ी होती है और वैसी होती है। तो वो हमने पहले एक बार इधर से मारा और एक बार ऐसे ही उधर से मारा, मटेरियल अंदर कोई मतलब ब्लेड को अंदर कोई तिरछा करके रखा था, तो ये मटेरियल अंदर को आता रहा। और जो पहले सीधी कर ली, मतलब पहले क्लियर कर लिया, ये है। और उसके बाद में फिर उसी हिसाब से उतना ही मटेरियल हमने लिया बेड में कि जिससे कि 2.5 का ढाई सेंटीमीटर वाली ढाई परसेंट की जो स्लोप है उसके हिसाब से बीच में अप करना था। तो इधर से कुछ मटेरियल हम छोड़ते रहे और कुछ मटेरियल इधर से छोड़ते रहे। तो आप लोग ये देख सकते हो कि बीच में ये वाला बेड देखो, अगर पीछे को आप देखो सही करके तो बीच में अब अप हो गया, बीच में इसका कैम्बर हो गया, बिल्कुल सेंटर में उठ गया। ये चलता सब अंदाजे से ही है, इसमें कुछ नहीं होता है। और ब्लेड ग्रेडर अपने आप ही झुकता हुआ बता देगा, मतलब हाँ हो गई हो गई हो गई। और वैसे भी इतना तो नज़र से दिख ही जाता है कि सेंटर में आपको अप करना है, बोथ साइड थोड़ा थोड़ा कटिंग करके और डाउन कर लेना है, और बस स्मूथ ब्लेड मारते रहो। इसमें फिनिशिंग इसलिए बढ़िया नहीं आई है कि बिल्कुल ड्राई बेड है, बिल्कुल सूखा हुआ है, धूल जैसी बन जा रही है, तो उसमें चिंता करने की कोई दिक्कत ना है। लेकिन इसमें कैम्बर क्या हुआ कि मैनेज हो गया। अब यही सेम प्रोसेस प्रधानमंत्री जो ऊपर वाले रोड होते हैं, मतलब यहाँ से तो कटिंग में है बेड, तो इसमें ऐसे हो गया। उसमें मिट्टी डाल के बनाना पड़ता है, जैसे उसमें मिट्टी डाल के बनाना पड़ता है, तो मिट्टी डाल के या गिट्टी मतलब बनाना होता है तो मिट्टी अपनी स्प्रेड कर लो और इसी हिसाब से, मतलब तीन सत्तर का तो ब्लेड होता ही है, ये भी ब्लेड ऐसी हो गया इधर, ये ये वाला हो गया। तो उसके बाद में अगर नहीं होता है तो बिल्कुल फ्लैट ब्लेड बना लो एक बार को, जैसे ऊपर ब्लेड बना रहे हो आप, जैसे प्रधानमंत्री वाले हैं या कोई भी तीन पचहत्तर का या चार मीटर का जो भी है, फ्लैट मार दो। फ्लैट मारने के बाद में आप फिर एक साइड से रखो ब्लेड को और थोड़ा सा दो तीन चार सेंटी डाउन करके एक साइड का तिरछा करके और एक साइड का अप करके इधर का उठा रहने दो थोड़ा सा और बस चले जाओ। ऐसे करके अगर करते रहोगे आप तो ये मैनेज हो जाता है। मैनेज होने के बाद में फिर यही प्रोसेस जो हम बता रहे हैं, यही प्रोसेस आपके हर एक मटेरियल के बेड में होता रहेगा। मटेरियल के बेड में ये होता है कि मिट्टी के में तो ये है कि फालतू अगर निकल जाए या ज़्यादा कम हो जाए तो आप खींच खाँच के कर लोगे, मटेरियल वाले में थोड़ी सी बाहर हो जाएगा तो दिक्कत होती है खींचने में अंदर। तो यही होता है प्रोसेस इसका। तो आज हम थे तो मैंने की आज आप लोगों को ये वीडियो हम बनाए थे, ब्लेड को वही तिरछा करके अंदर ले लेते हैं। ये सारे बेड आज हमारे ऐसे ही बनने हैं, तो उन्होंने सोची कि आप लोगों को बता दें ये खड़ी है हमारी मशीन। इस समय तो हम ट्रैक्टर ग्रेडर से ही बना रहे हैं, बड़े ग्रेडर से नहीं, क्योंकि यहाँ छोटे छोटे काम है तो इसमें ये बहुत सक्सेस है, कोई दिक्कत ना है। एक साइड को अभी ये ब्लेड है हमारा राइट साइड को घूमा हुआ थोड़ा सा, इस कंडीशन में रख के अगर आप ब्लेड को चलाते हो और एक साइड ये वाली अगर उठा के रखते हो और वो वाली डाउन करके रखते हो तो ऑटोमेटिक आपका कैमरा मैनेज हो जाता है। ठीक है, ये हो गया। और यही वाला जो थ्योरी है, यही वाला प्रोसेस है, वो आपका हर एक बेड में इतने वाले में जो बोथ साइड कैम्बर के होते हैं यही प्रोसेस है, और इसके अलावा कोई प्रोसेस है ना, बस दो ही है। एक तो आप अंदाज से पहली बार में ही कर लो, एक साइड से मतलब तिरछा करके और सेंटर में अप कर लो। और अगर नहीं हो पाता, मान लो मटेरियल के बेड है तो मटेरियल के बेड में क्या होता है कि आप पहले पूरे बेड को फ्लैट बना लो, फ्लैट जब बिल्कुल फ्लैट बन जाएगा उसके बाद में आप कैम कैम्बर मैनेज करने के लिए एक साइड से आप रखोगे और थोड़ा थोड़ा मटेरियल एक साइड से कम से कम चार सेंटी मटेरियल लेके और बीच में को छोड़ते हो जाओ। बीच वाला जो मटेरियल होता है, मतलब जो ब्लेड होता है, उसको आप उठा के रखोगे तो मटेरियल ऑटोमेटिक छूटता जाएगा। क्योंकि चार सेंटी अगर काटोगे तो अगर एक साइड से चार सेंटीमीटर काटोगे तो कोई ज़्यादा मटेरियल नहीं आता है उसमें, इतना ही मटेरियल आएगा कि वहाँ से थोड़ा सा कट के और अंदर को हो जाएगा, फुल ब्लेड तक पहुँचेगा ही नहीं वो। थोड़ा सा उठा के रखोगे आराम से कैम्बर आपका मैनेज हो सकता है। तो ये होता है ब्लेड को कैम्बर में रख के, मतलब जो कैम्बर मैनेज करने का एक आसान तरीका। आसान तरीका क्या, और यही तरीका होता है, और कोई तरीका ज़्यादा होते नहीं है उसमें। अब ज़्यादा पुराना बंदा हो जाता है तो वो तो अपने चाहे जैसे बना ले, लेकिन तरीका यही है और बस। अगर आप ऐसा करते हो तो बहुत ही आसानी से, जिन लोगों ने हमसे पूछा था कि कैम्बर के बारे में बताओ, तो कैम्बर का बस एक ही प्रोसेस है जो बोथ साइड कैम्बर के है। और वन साइडेड तो अपने आप बना ही लेता है बंदा कोई भी, वो ज़्यादा ईजी होता है। बोथ साइड वाला थोड़ा सा कठिन होता है, तो उसका ये वाला अगर आप अप्लाई करोगे प्रोसेस तो आप बहुत ही आराम से बना सकते हो, कोई उसमें ज़्यादा दिक्कत होने वाली है नहीं। तो ये है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट करके हमसे बताएं ज़रूर वीडियो कैसा लगा। और अगर कोई और जानकारी आपको चाहिए होती है तो हमें आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक। अब तक वीडियो बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.